Hello friends, welcome to the unisci tech YouTube channel. आज की इस वीडियो में जैसा कि मैंने बताया था कि हर संडे मैं एक एक्सपेरिमेंट से रिलेटेड वीडियोस डालने की कोशिश करूंगा, क्योंकि हम क्लास में चाहे जो भी कुछ पढ़े, क्लासरूम के एक्सपीरियंस और प्रैक्टिकली खुद करके जो भी एक्सपीरियंस आप गेन करोगे ना, वो डिफरेंट होगा, आप देख लेना। इस वीडियो में मैं अपने आज कमाल का फेलियर मैंने देखा है आज एक एक्सपेरिमेंट में, मैं वो बताऊंगा लास्ट में आपको, उसके लिए आपको लास्ट तक वीडियो देखना पड़ेगा, क्योंकि आप खुद के फेलियर से जो सीखोगे ना, चाणक्य कहते थे, उसमें टाइम ज़्यादा बर्बाद होता है, किसी और के फेलियर से ज़रूर कुछ ना कुछ सीखो। तो आप इस वीडियो में देखना है, एक चीज़ मैंने फेलियर बताया है अपने बारे में, आज मैं खुद फेल हुआ हूँ एक एक्सपेरिमेंट में, तो काफ़ी हंसी आया है उसमें मुझे अपने नादानी पे कि मैंने ये क्या कर दिया, एक्सपेरिमेंट के दौरान मैंने कुछ किया है, ठीक है। वैसे आज का वीडियो जो है किस चीज़ से रिलेटेड है मैं ये फटाफट से बता देता हूँ, टाइम बिना वेस्ट किए हुए। तो आज एक्सपेरिमेंट में मैंने 4 एक्सपेरिमेंट किए, ठीक है। एक कैल्शियम ऑक्साइड पे, एक कैल्शियम हाइड्रोक्साइड पे, एक कैल्शियम ऑक्साइड को मैंने कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनाया 3, और एक सोडियम बाइकार्बोनेट जिसको बेकिंग सोडा भी आप लोग कहते हैं, उस पर मैंने एक्सपेरिमेंट किया है। ये सारे के सारे एक्सपेरिमेंट्स डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड के प्रेजेंस में किए हैं, ठीक है। तो लास्ट में मैंने एक चीज़ जो है वो गलती किया है, आप इस वीडियो में नमक बनाना ज़रूर सीखोगे। नमक वो जो आप खाते हो, सोडियम क्लोराइड, हाँ जो हम नमक खाते हैं उसमें आयोडीन भी रहता है, बट मेरे पास आयोडीन तो था नहीं कि मैं आयोडाइज्ड सॉल्ट बना दूँ, ठीक है। बट जो भी है आपको ये वीडियो देखकर बहुत मज़ा आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आप वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, बहुत गर्मी थी और मैंने इस वीडियो को काफ़ी मेहनत करके बनाया है। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो चलिए आज का एक्सपेरिमेंट शुरू करते हैं। दोस्तों आप ये जो देख रहे हैं, ये जो इस कंटेनर में है वो है कैल्शियम ऑक्साइड, जो कि लाइम स्टोन यानी कि कैल्शियम कार्बोनेट को हीट करने के बाद बनता है। मार्केट में आपको ये क्विक लाइम कहिएगा तो मिल जाएगा और कली चूना कहने पर भी ये मिल जाएगा। इसको हिंदी में कली चूना कहते हैं, ठीक है। जो पहले जो पेंटिंग किए जाते थे, अभी तो प्लास्टिक पॉलीमर पेंटिंग का ज़माना है, लेकिन जब पेंटिंग किए जाते थे चूना का, ठीक है ना, चूना को, तो चूना को लाया जाता था मार्केट से ख़रीद कर, उसको बकेट में डालकर, बाल्टी में डाल करके, उसमें पानी डाल करके और फिर जो है पेंट किया जाता था दीवारों पे, ठीक है। तो आज मैं वही एक्सपेरिमेंट करने वाला हूँ कि ये जो हमारे पास है वो कैल्शियम ऑक्साइड है, ठीक है, और ये ग्लास जो है वो बिल्कुल खाली है। तो इस ग्लास में मैं क्या करता हूँ कि कैल्शियम ऑक्साइड डाल देता हूँ, ठीक है। आप देख रहे हैं ये पाउडर के फॉर्म में है कैल्शियम ऑक्साइड, और ये वाइट कलर का होता है, ये वाइट कलर का होता है, देखिए आप देख पा रहे हो, है ना। तो ये जो है वो वाइट कलर का पाउडर है एक। अब मैं क्या करूँगा इसमें, आप देखना, बिल्कुल वैसे ही करने वाला हूँ, मतलब मैं आपको एक तरह से वाइट वॉशिंग का, अच्छा इसमें मैं एक और एक्सपेरिमेंट करने वाला हूँ, सो don't worry.
आप इसको अंत तक देखते रहिए वीडियो को। अब मैं क्या करता हूँ, इसमें मैं पानी को पोर करूँगा। आप देख लीजिए इस पाउडर की क्या हालत है, और मैं जो है इसमें पानी को पोर करने वाला हूँ। वाटर को मैंने पोर कर दिया, ठीक है। अब देखिए रिएक्शन जो है इनिशिएट हो गया यहाँ से। अच्छा, एक और बात, हम लोग तो बोर्ड पे बहुत कुछ पढ़ते हैं कि एक्सोथर्मिक, इंडोथर्मिक कौन सा प्रोसेस है, क्या प्रोडक्ट बनता है। आपको मैं लाइव मतलब प्रैक्टिकल करवा के दिखाने की कोशिश करता हूँ यहाँ पे, ठीक है। जब मैंने इस ग्लास को छुआ था तो कोई दिक्कत नहीं था, लेकिन देखिए अब जो ग्लास के कंटेनर के बॉटम पोजीशन को मैं छू रहा हूँ, हालांकि उतना भी गर्म नहीं है लेकिन फिर भी गर्म हो गया है ये, ठीक है। तो ये जो है एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, चूँकि रिएक्शन अभी हो ही रहा है, अभी पूरी तरह से रिएक्शन हुआ नहीं है, तो मैं इसे थोड़ी देर तक इसको छोड़ देता हूँ। कुछ देर के बाद मैं देखूंगा कि जो चम्मच आपको दिख रहा है कि ये जो नीचे वाला ये जो पोर्शन है चम्मच का, ये भी गर्म हो चुका होगा। ऊपर वाला तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन नीचे वाला जो है वो गर्म हो चुका होगा। कुछ देर के लिए मैं इसे मिक्स करने के लिए छोड़ देता हूँ, ठीक है। तो ये जो है हमारा, देखिए ये जो बना है प्रोडक्ट हमारा, ये बना है स्लेक्ड लाइम, इसको बोलते हैं स्लेक्ड लाइम, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और देखा होगा, एक चीज़ मैं दिखाता हूँ बारीकी से, थोड़ा इस प्रैक्टिकल चीज़ को देखिएगा। यहाँ पे जो आपको दिख रहे हैं ये गाढ़ा जो होता है, गाढ़ा सॉल्यूशन अलग है और पानी अलग है। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो होता है दोस्तों वो सस्पेंशन होता है एक तरह का, ठीक है। पानी में ये पूरी तरह से घुलता नहीं। मैं अगर इसे थोड़ी देर के लिए छोड़ दूँ, मैं इसे थोड़ी देर के लिए अगर छोड़ दूँ तो ये जो आपको दिख रहा है हर तरफ वाइट कलर के दूध टाइप का सॉल्यूशन अभी आपको जो दिख रहा है ना, इसको मिल्क ऑफ लाइम बोलते हैं। मैं कुछ समय के लिए अगर इसको छोड़ दूं तो चूंकि इसके पार्टिकल का साइज जो होता है वो 1000 नैनोमीटर से ज़्यादा होता है, अभी क्या होगा कि कुछ पार्टिकल जो है नीचे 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 सेटल डाउन हो जाएगा। इसको बोलते हैं हम लोग precipitate. तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो होता है पानी में इनसॉल्युबल होता है, इसीलिए तो इसको अल्कली नहीं बोलते हैं। आप लोग जानते होंगे कि अल्कली वो सॉल्यूशन होते हैं जो पानी में पूरी तरह से घुल जाते हैं, यानी कि the base which is soluble in water are called alkali. But ये अल्कली नहीं है, ये सस्पेंशन का फॉर्मेशन करते हैं। धीरे धीरे देखिएगा पानी का लेयर अलग हो जाएगा और इसका लेयर अलग रहता है, ठीक है। तो ये जो है इसी का यूज किया जाता था पेंटिंग में। देखिए ग्लास जो है वो गर्म हो चुका है, ग्लास का बॉटम हिस्सा। और आपको फील तो वैसे वीडियो में होगा नहीं, लेकिन आप जब घर पे जाके घर पे अगर कीजिएगा तो ज़रूर होगा, इसलिए मैंने बता दिया है कि आप ये चाहे तो घर पे कर सकते हैं। ये चम्मच जो है वो गर्म हो चुका है थोड़ा बहुत, ठीक है, ओके। तो ये चीज़ हो गया, ये एक्सपेरिमेंट हमारा। अब क्या करते थे जो पेंटर्स होते थे, जो पेंट करते थे घर की दीवारों पे, ये इसी सॉल्यूशन को लेकर के ब्रश से, ठीक है, ब्रश जो हुआ उसमें इसको डुबा करके और दीवार वगैरह के पे पेंट करते थे। दीवार पे पेंट करने के बाद क्या होता है दोस्तों कि ये तो है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड मेरे पास। अब ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड दीवार पे हमने लगा दिया, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का लेयर दीवार पे। अब हवा में चूंकि कार्बन डाइऑक्साइड है तो कार्बन डाइऑक्साइड का लेयर जब इससे रिएक्ट करता था तो कैल्शियम कार्बोनेट का एक शाइनिंग अपीयरेंस देता था दीवार को, ठीक है। तो इस तरह तो इसी तरह से वाइट वॉशिंग होता था। तो अभी हमने जस्ट देखा वाइट वॉशिंग क्या है। इसमें मैं आज सिर्फ इतना ही नहीं बताने वाला हूँ, इस एक्सपेरिमेंट में मैं एक और चीज़ इंट्रोड्यूस करूंगा। ये सॉल्यूशन देखिए आप, ये जो है मेरे पास सॉल्यूशन, ये है डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड। मैं आज अभी इसको बताने वाला हूँ डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है इसका क्या असर होता है इसके ऊपर, ठीक है। तो मेरे पास क्या है दोस्तों, आप ये जान रहे हो, अभी जो है मेरे पास वो है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड इसमें, ठीक है। और अभी मैं इसमें डालने वाला हूँ डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड। आप देखना रिएक्शन कैसे होता है और क्या क्या हो सकता है इस रिएक्शन के अंदर, ठीक है। तो मैंने इसमें जो है वो डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड डाला, ठीक है। देखिए रिएक्शन होना शुरू हो गया है। देखिए आप कुछ देख पा रहे हो इसमें, फोकस कीजिए इस पर, दिख रहा होगा आपको इसमें रिएक्शन होना। और ये रिएक्शन काफ़ी, ये तो उससे भी तगड़ा, ओ my God, ये तो ग्लास काफ़ी गर्म हो गया है, ठीक है। इसका बॉटम जो है इस पहले वाले रिएक्शन से भी ज़्यादा। और देखिए क्या क्या बन रहा है, आपको दिख रहा है ये, देखिए ध्यान से इस रिएक्शन को, दिख रहा होगा आपको ये रिएक्शंस कैसे कैसे हो रहे हैं। देखिए ये पानी का लेयर जो है वो बन गया दोस्तों। तो इसके अंदर क्या था इससे पहले, जब रिएक्शन इनिशियली स्टेट में था तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड था और मैंने इसमें डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड डाला। अब इससे जब रिएक्शन हुआ तो यहाँ पे क्या क्या बना, आप लोगों ने पढ़ा होगा कि जब calcium hydroxide dilute hydrochloric acid के साथ रिएक्ट करता है तो कैल्शियम क्लोराइड बनता है, साथ ही साथ वाटर बनता है, और साथ ही साथ यहाँ पे जो है वो देख लीजिए कैल्शियम क्लोराइड बना और वाटर बना, देख रहे हैं। तो पानी का लेयर अलग हो गया और ये जो है precipitate बन गया। तो आप लोगों ने पढ़ा भी होगा कि किसी रिएक्शन में precipitate का फॉर्मेशन होता है। precipitate का फॉर्मेशन कहते किसको, ये समझ लीजिए। ग्लास काफ़ी गर्म हो चुका है, ठीक है, देख लीजिए। तो ये जो है यही है precipitate. तो precipitate का मतलब होता है कि जब कोई रिएक्शन के दौरान कोई ऐसा प्रोडक्ट बने जो पानी में नहीं घुलने वाला हो या किसी सॉल्यूशन में नहीं घुलने वाला, तो उसको precipitate बोलते हैं। तो मेरा जो है वो कैल्शियम क्लोराइड का precipitate बन गया है, देख रहे हैं आप, ठीक है। तो ये आज का रिएक्शन था। ओके, तो ये आपने रिएक्शन को समझा, समझ पा रहे हो आप। यहाँ पे कैल्शियम क्लोराइड बन गया और साथ ही साथ वाटर का फॉर्मेशन हुआ है। तो ये चीज़ जो है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन कहलाता है। ज़रूरी नहीं है कि ये सॉल्यूशन का जो पीएच है वो न्यूट्रल ही हो, मैं किसी दिन जो है पीएच पे भी आऊँगा, ठीक है ना। फिलहाल जो मेरे पास एपरेटस है मैं उसी में बताने की कोशिश करता हूँ। मैंने अपने प्रॉमिस को पूरा करने के लिए वीडियो बनाया। हालांकि मेरे यहाँ पे मुजफ्फरपुर में काफ़ी गर्मी है और यहाँ की गवर्नमेंट ब्लडी हेल, ये नहीं सुधरेंगे गवर्नमेंट, ठीक है। तो ये काफ़ी ग्लास गर्म है, मैं इसको रख देता हूँ अभी कुछ समय के लिए, हो सकता है मैं भी कुछ समय के बाद ठंडा हो जाए।
रिएक्शन चूँकि अभी भी हो ही रहा है, तो उम्मीद है कि आपने लेयर देख लिया होगा इसका कि precipitate जो है वो कैसे बनता है, ठीक है। तो ये कैल्शियम क्लोराइड है, आप देख लीजिए, और पानी का लेयर अलग है, आप देख पा रहे हैं पानी का लेयर अलग है और कैल्शियम क्लोराइड का अलग है। इसमें कुछ इम्प्योरिटी थे इसीलिए ब्लैक ब्लैक कलर का जो इम्प्योरिटी आपको नज़र आ रहा है, ठीक है। तो ये रिएक्शन हो गया आज का। अब नेक्स्ट मैं रिएक्शन करवाने वाला हूँ, देखना बहुत मज़ा आएगा आपको। ये मेरे पास जो है वो कैल्शियम ऑक्साइड का पाउडर है। मैं इस पाउडर को, जिसका नाम है कैल्शियम ऑक्साइड, मैं इसको इस ग्लास के अंदर डाल देता हूँ। ओके, कैल्शियम ऑक्साइड को मैं इस ग्लास के अंदर डाल देता हूँ, ठीक है। आप देख पा रहे हो, मत करो ऐसे, हाँ। तो आपने देखा कि मैंने अभी इसमें कैल्शियम ऑक्साइड को डाला है। ओके, अब इसमें मैं क्या करता हूँ कि अब ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड नहीं है मेरे पास, ठीक है। अब इसमें फिर भी मैं करता हूँ कोशिश क्या करने की, इसमें मैं डालता हूँ डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड। देख रहे हैं, देखिए जैसे ही मैंने डाला रिएक्शन होना शुरू हो गया। आप देखिए रिएक्शन को देखिए, देख रहे हो आप, रिएक्शन को देखिए आप, ठीक है। तो देखिए रिएक्शन के दौरान हुआ क्या, ये कंटेनर भी गर्म हो गया, इसका बॉटम पोजीशन, मतलब ये रिएक्शन भी exothermic रिएक्शन का ही एग्जाम्पल है। ओके, अब देखिए मैं इसको ज़रा मिक्स करने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। आपने देखा कि कैल्शियम ऑक्साइड जब डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्ट किया तो किस चीज़ का फॉर्मेशन किया, यहाँ पे जो है बनता है कैल्शियम क्लोराइड, जैसा कि इसमें बना था, ठीक है, कैल्शियम क्लोराइड बना था। तो यहाँ पे जो है बनता है कैल्शियम क्लोराइड और साथ ही साथ वाटर का फॉर्मेशन भी होगा। मैं इसमें कुछ और डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड डाल देता हूँ, ठीक है। ये देखिए और भी तेज रिएक्शन हो गए, तभी तो आपको वाटर का लेयर अलग दिखाई देगा ना। तो थोड़ा <laughs> डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड का जो है मात्रा थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा आपको, अगर वाटर का लेयर अलग देखना है और precipitate को देखना है तो, ठीक है। देख लीजिए, देखा आपने, दिख रहा है आपको, इससे जो है वो फ्यूम्स निकल रहे हैं। मैं अपने हाथों पे फील कर रहा हूँ इससे निकलते हुए फ्यूम्स को। फ्यूम्स जो होते हैं दोस्तों वो थोड़ा हीट होते हैं, वो हीट निकल रहा है, ठीक है। हीट तो मैं यहाँ से भी फील कर सकता हूँ, बट यहाँ से जो फील हो रहा है, यहाँ से जैसे लग रहा है कि आप जब चावल बनाते हो तो वो वेपर उसका निकलते रहता है ना, उस टाइप का यहाँ पे आपको फील होगा। ये सब चीज़ आपको करके देखना चाहिए। रिएक्शन जो है वो अभी भी हो रहा है, ठीक है। देखिए रिएक्शन जो है वो अभी भी हो रहा है। मैं इसको छू भी नहीं सकता क्योंकि काफ़ी गर्म है, हालांकि मैं छू लेता हूँ थोड़ा सा बर्दाश्त करके, लेकिन आप बिना ग्लव्स पहने ये एक्सपेरिमेंट मत करना। और ये ग्लास भी काफ़ी हेवी है, इस वजह से थोड़ा ये हीट नहीं हुआ। लेकिन आप अगर ये टेस्ट ट्यूब में करते, जो साइंटिफिक टेस्ट ट्यूब आते हैं, ठीक है, उसमें करेंगे तो आपके हाथ जलने की संभावना अलग होगी। देखिए वाटर का लेयर आपको अलग दिख रहा है, दिख रहा है वाटर का लेयर, ये रहा वाटर का लेयर। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे वाटर का लेयर आपको अलग दिखाई दे रहा है और ये जो है कैल्शियम क्लोराइड का लेयर आपको अलग दिख रहा होगा, ज़रूर दिख रहा होगा, ठीक है। तो ये precipitate बन गया, कैल्शियम क्लोराइड प्लस वाटर का फॉर्मेशन हुआ। ओके, आज के लिए इतना ही एक्सपेरिमेंट नहीं होगा, एक और एक्सपेरिमेंट मैं करके दिखाने वाला हूँ आपको, ठीक है। तो इसके लिए आप देखते रहिए।
ये जो है काफ़ी इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट होने वाला अभी जो मैं करने वाला हूँ। पहले मैं बता देता हूँ इसके लिए मैंने क्या क्या लिया है। देखिए, मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि आप प्रैक्टिकली घर पे कुछ भी कर सकते हैं। अगर आपके पास लिमिटेड एपरेटस सोर्सेज है फिर भी आप कर सकते हैं एक्सपेरिमेंट। मैं नमक बनाने जा रहा हूँ, सोचिए मैं नमक बनाने जा रहा हूँ। ये मेरे पास कोई नमक नहीं है, this is called sodium bicarbonate और बेकिंग सोडा, जो कि हर एक घर में होते हैं, ठीक है। बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर जो भी है वो घर में तो आपके पाया जाता होगा, तो उससे आप एक्सपेरिमेंट करके आप नमक बनाना सीख सकते हैं। तो ये मेरे पास सोडियम बाइकार्बोनेट का पाउडर है, देख लीजिए आप, देख पा रहे हैं आप, ओके देख रहे हैं आप, ओके। तो मैं क्या करता हूँ, अब इसको, इस सोडियम बाइकार्बोनेट को इस ग्लास में डाल देता हूँ, ठीक है। ओके, इतना ही लेता हूँ कि रिएक्शन हो जाए, ज़्यादा लेना भी ठीक नहीं रहेगा, ठीक है। तो अब मैं इसको साइड कर दे रहा हूँ। ओके, तो मेरे पास इस ग्लास में जो है सोडियम बाइकार्बोनेट है, जैसा कि मैंने आपके सामने रखा था, और मेरे पास जो है वो है डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ठीक है। अब इस डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड को मैं पोर करता हूँ इसके अंदर। ओ शिट शिट शिट, देखा आपने, देखा आपने रिएक्शन, मज़ेदार रिएक्शन था, देखा आपने रिएक्शन। प्रिकॉशन ज़रूर लेना यार, ग्लव्स पहन के लेना, मेरा हाथ जल जाता है अभी। देखा, देखा ना आपने। ओके, मैं इसमें और डालता हूँ। ये देखो, ये देखो रिएक्शन, ये है रिएक्शन, ये होता है साइंस का मज़ा। पता है मेरे लिए साइंस और chemistry, स्पेशली chemistry क्यों मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है, इसीलिए मैं किसी भी केमिकल के साथ खिलवाड़ कर सकता हूँ। देखो मैंने कहा था ना बन जाएगा। अच्छा, तो रिएक्शन क्या क्या हुआ पहले इसके बारे में समझता हूँ। इसमें मैंने इनिशियली डाला था सोडियम बाइकार्बोनेट और इसके बाद डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड डाला। इसके बाद दोनों को मिलाने के बाद हुआ क्या रिएक्शन कि यहाँ पे सोडियम क्लोराइड बना, साथ ही साथ कार्बन डाइऑक्साइड गैस सारे के सारे बाहर आ गए और उसके बाद वाटर का फॉर्मेशन हुआ। ये देखिए आप ग्लास के लेयर में देखिए, ये देखिए वाटर का फॉर्मेशन हुआ। आपको वाटर का लेयर नहीं दिख रहा है तो चलो मैं और डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड डाल देता हूँ अच्छे से। और शिट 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 शिट, मेरा हाथ थोड़ा सा जल गया, कोई बात नहीं है मेरे। ओ
देख रहे हो आप, कार्बन डाइऑक्साइड के लेयर निकल रहे हैं, बुलबुले। मैं किसी दिन ये प्रूफ करके बता दूंगा कि इससे कार्बन डाइऑक्साइड कैसे निकलता है। एपरेटस अगर मेरे पास हो जाए उपलब्ध, जो कि जल्द ही होने वाले हैं। आप इस चैनल पे ना सपोर्ट करते रहिए, आप इस चैनल पे बहुत अच्छे अच्छे एक्सपेरिमेंट देखने वाले हो प्रैक्टिकल लाइफ से रिलेटेड, ठीक है। अच्छा, तो ये जो आपने रिएक्शन के बारे में बताया था कि किस तरह का नेचर है, तो ये भी जान लीजिए कि ये रिएक्शन जो है वो exothermic रिएक्शन नहीं है। ये देखिए, ये जो रिएक्शन है वो एंडोथर्मिक रिएक्शन है। ग्लास जो है वो पूरी तरह से ठंडा हो चुका है। तो आप एक्सो और एंडो को प्रैक्टिकली समझ लिए। इससे पहले जो दो एक्सपेरिमेंट मैंने करवाया था वो था हमारा exothermic रिएक्शन, बट ये जो है, ये जो अभी हो रहा है, इससे साउंड भी निकल रहा है, कुछ आपको सुनाई भी दे रहा होगा ऑडियो में। तो ये जो है वो एंडोथर्मिक प्रोसेस है, ठीक है। अब आप कहिएगा कि NaCl कहाँ बना है सर, ये कैसे पता चलेगा? मैं आपको हर एक चीज़ प्रूफ करके बताऊंगा, ठीक है। NaCl भी दिखाऊंगा मैं कैसे बना है। तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो धुएं के रूप में निकल गया, चूंकि कार्बन डाइऑक्साइड कलरलेस गैस है इसलिए आपको पता नहीं चल पाया होगा, लेकिन मैं एक दिन प्रूफ करके जरूर बताऊंगा कि इस रिएक्शन से कार्बन डाइऑक्साइड भी निकलते हैं। ओके, तो आपने क्या क्या प्रोडक्ट देखा, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर का, और देखिए रिएक्शन अभी भी हो रहे हैं, सॉरी आपको दिख नहीं रहे होंगे, अब दिख रहे हैं, देखिए रिएक्शन को, रिएक्शंस अभी भी हो रहे हैं, देख रहे हो आप, देखिए रिएक्शंस हो रहे हैं ना, ये रिएक्शंस हो रहे हैं। इसके बॉटम पोजीशन पे आप ध्यान दीजिए, रिएक्शंस अभी भी हो रहे हैं। बुलबुला देखिए, कार्बन डाइऑक्साइड का बुलबुला बन रहा है। ये जितने भी बुलबुला होते हैं, बुलबुला इसलिए बनता ही है क्योंकि वहाँ पे एयर का लेयर होता है, और यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड देखिए बन रहा है, रिएक्ट कर करके ऊपर की ओर कार्बन डाइऑक्साइड आ रहा है, देख पा रहे हो आप, कार्बन डाइऑक्साइड का लेयर ऊपर की ओर आ रहा है, ठीक है, देखिए, ठीक है। तो मैं कुछ देर तक रिएक्शन होने देता हूँ, उसके बाद मैं बताऊंगा क्या क्या बना है, ठीक है। तो ये देखिए आप, वाटर का लेयर आपको अलग दिख रहे हैं, ठीक है, और जो नीचे बने हुए हैं वो है हमारा सोडियम क्लोराइड। देखिए मैं प्रूफ करके भी बताऊंगा सोडियम क्लोराइड कैसे है, ठीक है। मेरे पास बंसन बर्नर तो नहीं है क्योंकि मैंने बताया था मेरे पास लिमिटेड सोर्स है, ठीक है, क्योंकि मेरी इकोनॉमिक कंडीशन वैसी है नहीं कि मैं कुछ भी मंगवा सकूँ। हालांकि मैं मंगवा लूँगा बर्नर को, तो कुछ कोई बात नहीं है, मेरे पास जो भी है मैं उसी से। रौनक चलाना माचिस। ओके, तो मैं अभी प्रूफ करने जा रहा हूँ कि इसमें जो है वो सोडियम क्लोराइड है, ठीक है, क्योंकि जैसे ही मैं इस सॉल्यूशन को गर्म करूँगा, मतलब इस पे, इस कैंडल पे गर्म करूँगा, ठीक है, तो मैं उम्मीद करूँगा कि ये जो है बुझ गया। चलाना फिर से, मैं पकाऊंगा नहीं आपको, मैं अंत तक दिखा दूंगा, ठीक है। ये करना कैसे है आपको, तो आप क्या करना है कि आप बंसन बर्नर पे जो भी आपके पास सुविधा है उस पर, ठीक है ना, मैं इसको अभी इस पर गर्म करने की कोशिश कर रहा हूँ। गर्म करोगे तो आप पानी चूंकि वोलाटाइल कंपाउंड होता है, ठीक है, देख रहे हो आप, तो पानी वोलाटाइल लिक्विड होता है, ठीक है। ये वोलाटाइल लिक्विड जो है वो गर्म हो जाएगा, ठीक है। और जब ये गर्म हो जाएगा तो उसके बाद जितने जो भी इसमें पानी वोलाटाइल है तो पानी उड़ जाएगा और NaCl जो होता है वो नॉन वोलाटाइल होता है, वो इसमें रह जाएगा। तो मैं आपको नमक बनाकर ही दिखा देता हूँ। तो ऐसे ही बिल्कुल मैं प्रोसेस कर रहा हूँ, अभी इसको मैं गर्म कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैं इसके प्रोडक्ट बनने के बाद आपको इस वीडियो को दिखाऊंगा, ठीक है। तब तक के लिए मैं वीडियो को पॉज कर देता हूँ।
तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने बताया था कि आपको लास्ट में जो है वो कुछ सीख दूंगा, मैं आज जो प्रैक्टिकली कुछ अनुभव किया हूँ उसकी वजह से आज मैं बताऊंगा कि एक एक्सपेरिमेंट में मैं फेल हो गया था। लास्ट का एक्सपेरिमेंट आपने देखा था, मैंने बताया कि मैं वीडियो पॉज करके कुछ बताने की कोशिश करूंगा। सॉरी फ्रेंड्स, मैं वो नहीं बता पाया, लेकिन सोडियम क्लोराइड वहाँ पे बना था और आप ये जानते भी हैं, आप बुक्स में पढ़े भी होंगे। मैं प्रूफ इसलिए नहीं कर पाया क्योंकि मैंने आज बेवकूफ़ों की तरह एक्सपेरिमेंट करने गया था। हुआ ये था कि जिस ग्लास में मैंने एक्सपेरिमेंट किया था, आपने देखा था, उस सॉल्यूशन को मैंने उसी ग्लास में रखे हुए गया था अपने वो जो LPG cylinder वाला गैस चूल्हा होता है ना अपने घर में जिस पे खाना बनता है, उसी पे गर्म करने गया था। <laughs> और हुआ क्या कि वो जो कंटेनर था, वो जो ग्लास था, वो फूट गया, ठीक है, मतलब गैस की गर्मी से। बस यही बताना चाह रहा था मैं। तो आप ये कर सकते हो, मैंने बताया था ना कि हर गलती से आप किसी कुछ ना कुछ सीख सकते हो, तो ज़रूरी नहीं कि आप वही गलती दोहराओ। मैंने गलती किया है, मैं आपको बता रहा हूँ, आप चाहे तो खुद से सही भी कर सकते हो। करना ये है कि जो सोल्यूशन मैंने ग्लास में बनाया था आप भी वैसे ही बना लेना, और उसको स्टेनलेस स्टील वाला जो घर में आपका ये जो ग्लास होगा या फिर कोई कंटेनर होगा उसमें जाकर उसको गर्म करना है। तो पानी जो होता है वोलाटाइल सब्सटेंस होता है, वो उड़ जाएगा और जो हमारा सोल्यूशन में बचेगा वो मतलब कंटेनर में जो बचेगा वो NaCl होगा। आप ये करके देखना, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड ऑलरेडी निकल चुका था पहले, क्योंकि वो एस्केपेबल गैस होता है, ठीक है। तो इसी एक्सपेरिमेंट के बारे में मैंने बोला था कि मैं कुछ गलती किया था और वो बहुत ही मामूली सा गलती था, छोटा मोटा गलती था, ठीक है ना। फिर आज लगा कि हाँ, मुझे भी बहुत कुछ सीखने की ज़रूरत है और आप लोगों के क्लास को करवाते करवाते मैं भी बहुत कुछ सीख रहा हूँ, ठीक है। तो इसी तरह से हम सीखते रहेंगे, सिखाते रहेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिए अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो। मंडे से वैसे ही क्लास में मिलेंगे जो नॉर्मली क्लास लेक्चर होते हैं उसमें, ठीक है। और फिर नेक्स्ट संडे कुछ ना कुछ अच्छा सा एक्सपेरिमेंट करने के लिए हम आएंगे, ठीक है। तब तक के लिए स्टे सेफ, have fun, जय हिंद, वंदे मातरम।